जे श्री कृष्णा हर हर महादेव नमाइश्टो चैनल में आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो का टॉपिक है मरन कार का स्थान ये टॉपिक को बेतर तरीके से समझने के लिए इसके और भी वीडियो के पाट आएंगे तो आज केवल मतलब समझने का प्रयास करेंगे और ये ग्रहों का स्थान समझने का प्रयास करेंगे As usual पहले meaning समझने की कोशिश करते है दिए इसमें तीन शब्द है मरन, कार का, स्थान तो मरन का मतलब निकल के आता है death कार का का मतलब होता है significator और स्थान का मतलब होता है place, जगा तो कुंडली के 12 घरों में से कोई एक घर किसी एक घर के लिए मरन कारक स्थान बन जाता है और इसमें राशी का कोई रोल नहीं है अब simple सा सवाल आता है कि ये होता क्यों है तो ये तब होता है जब एक घर की energy एक specific घर से match नहीं खाती और ये दोनों ही एक दूसरे से contradict कर रही होती है तो यहां घर बहुत ज़ादा uncomfortable हो जाता है ये समझने के लिए आपको उटपटांग examples लेने पड़ेंगे example किसी डॉक्टर को किसी prestigious डॉक्टर को आप बोलो सरकस में छलांग लगाओ जबरदस्ती या किसी शान और शोकत व्यक्ती को बिकारी के साथ खड़े कर दो याद रखो जबरदस्ती तो ये लोग uncomfortable हो जाएंगे कैसे भी करके ये situation से निकलना पसंद करेंगे ये लोग अगर मेरे observation से मैं बात करूँ तो कुछ ग्रहों के लिए मैंने ये समझाए कि मरन कारकस्तान बहुत ही ज़दा critical पाए गए है कितना critical वो आप उधारन के तोर पे समझ सकते हैं कि किसी व्यक्ति को पानी पसंद नहीं और नाहीं उसे swimming आती है फिर भी उसे जबरदस्ती पानी में धकेल दिया गया और कहा गया बच सके तो swimming कर और बच जा ऐसी critical condition मैंने देखिए Saturn in first house Moon in eighth house बहुत ज़दा critical होता है मैंने most of the time देखा है उसके बाद देखिए 7th house का Mars ये भी थोड़ा critical है उसके इलावा देखिए सभी ग्रह मरन कारकस्तान में तो पोच्टे हैं मगर बाकी ग्रहों पे मैंने उतना प्रभावद नहीं देखा होगा जरूर बट उनके aspects बहुत limited है मैं ये नहीं कहे रहा हूँ कि बाकी ग्रहों पे काम ही नहीं करेगा मैं ये कहे रहा हूँ कि इन ग्रहों पे बहुत ज़्यादा काम करेगा तो अब हम मरन कारकस्तान को समझ सकते हैं कि ग्रह की अवस्ता कैसी हो रही है मरने योग ग्या अब कोई भी व्यक्ति डाइंग सिच्वेशन में सिर्फ एकी चीज एक्सपेक करता है कि कोई आये और मुझे बचा ले क्योंकि वो कुद ओवरकम नहीं कर पा रहा इस सिच्वेशन को तो जब भी कोई ग्रह मरन कारकस्तान में पोच जाए वो सास नहीं ले पा रहे है वो डूब रहे है मदद मांग रहे है मदद ना मिली तो संभावना है कि वो खतम हो जाएंगे अब ये सिच्वेशन इतनी आसाम नहीं है कि किसी और ग्रह ने उन्हें मदद दे दी और सब ठीक हो गया अगर बचाने वाला ग्रह या कोई भी ग्रह MKS प्लैनेट के साथ योग बना ले तो वो ग्रह का स्ट्रॉंग होना बहुत ज़रूरी है वरना MKS प्लैनेट ये हेल्पिंग प्लैनेट को भी ले डूएगा तो आप समझिएगा MKS प्लैनेट कहूंगा उसका मतलत है ग्रह जो मरन कारण स्टान में हो और इसी सिचुएशन को हम मरन करन स्टान भी कहते है क्योंकि ग्रह तो उस स्टान में पोच गया है घर से अगर हेल्प ना मिले फिर भी उन्हें तो पफॉर्म करना होगा ना तो there is a chance कि वो प्लैनेट भी drain out हो जाए तो जैसे जैसे हम study करेंगे आगे आगे हमें पता चलेगा कि काफी बार काफी situations ऐसे होते हैं जहां एक प्लैनेट पावरफुल भी है अच्छे position में भी है फिर भी उसी से related problem नजर आ रही है और analyze करने पे ये पता चलता है कि उन्हों किसी ऐसे प्लैनेट के साथ योग बना रखा है या कोई ऐसे ग्रह का कोई ऐसा योग बना रखा है कुंडली में जिसके वज़े से ये अच्छा प्लैनेट अपने result नहीं दे पा रहा है या वो शुब की जगे अशुब परिनाम दे रहा है तो ये बिलकुल होता है एक strong, exalted एक बहुत अच्छी तरीके से बैटा हुआ प्लैनेट उसी ने problem दे दी हो ऐसा chances कभी-कभी संभव है क्यों क्योंकि उसे कोई और प्लैनेट के वज़े से खराब होना पड़ता है कुंडली में तो ये एक line में आप समझ सकते हैं कि योग कितना important चीज है जोतिश में और बल कोई योग कारक ग्रह, exalted बेटा हो अच्छे घरों में बेटा हो और वो किसी मरंकारन स्तान के प्लैनेट पे अपना प्रभाव डाले तो यहां situation में राहत मिलने वाली है हो सकता initial stage में troubles होंगे मगर वो recover भी हो जाएंगे अब यहां एक और interesting चीज मैं आपसे share करना चाहूंगा देखे डूबते हुए व्यक्ति को क्या चाहिए उसे चाहिए oxygen उसे चाहिए divine मदद उसे रास्ता चाहिए कि इस situation से मैं भार कैसे आ सकूँ अब आप विचार करिए यह सब कौन सा ग्रह signify करता है divine blessing, oxygen कौन सा ग्रह आ जो कोई भी मरं कारक स्थान में बैठा ग्रह हो उसे अगर expect कर दे तो recovery के chance बहुत हाई हो जाते हैं हमने discuss किया था सभी ग्रहों को भगवान शीव ने duty पे लगाया है तो भगवान शीव कह रहे है कि आप सभी जीव के उद्धार के लिए हो और कारक तत्व में हमने जाना ब्रहजपती महाराज oxygen को represent कर रहे है, divine blessing को represent कर रहे है तो यहाँ एक चीज़ साफ निकल के आती है कि अगर महरन कारक स्थान में बैटे हुए ग्रह पे गुरु ग्रह की positive द्रिष्टी आ जाए तो ये ग्रह definitely recover कर लेगा मगर भगवान शिव ने एक चीज़ कही कि व्यक्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों से बेर कर ले कोई दिक्कत नहीं पर कोई व्यक्ति गुरु से बेर कर ले तो दिक्कत है तो याद रखिए एक positive Jupiter का aspect चाहिए क्योंकि वो ही divine blessing है Jupiter में ही ताकत है कि किसी ऐसे अवस्ता से भी ग्रह को बाहर निकाल देंगे तो ये एक basic सी बाते हमने जानी मरन कारक्स्थान के बारे में पर अब यहाँ next step पे आपको क्या-क्या पता होना चाहिए मरन कारक्स्थान को study करने के लिए तो सबसे पहले तो आपको house significator पता होना चाहिए जो हमने already discuss कर रखा है आप देख सकते हैं उसमें हमने समझाया है जैसे कि सूर्य देव जो है वो first house को signify करते है गुरु देव जो है वो second house को signify करते है मतलब second, fifth, ninth और 11th house का पूरा गंट्रोल ब्रहस्पती देव के पास है ठीके तीसरा गर जो है मंगल देव के पास है चोतागर जो है चंद्रमा के पास है तो वो वीडियो आप देख सकते है वो आपको जान लेना जरूरी है और दूसरी बात क्या अवश्यक है कि आपको भाव के signification पता हो कौन से गर में क्या चीज़े है जैसे पहले गर में आपकी सेहत है आपकी intelligence है चोते गर में आपके मन क सुख है चोतागर आपके माता का स्तान है तो चोतागर देखे भूमी प्रोपर्टी वास्तू इंटिरियर हन्य काफी सारी चीजों को दर्शाता है तो ऐसे ही सबी भावों के आपको signification पता होने चाहिए तो उस पे भी हमने एक वीडियो बना रखा है आप ये वीडियो को ज़रूर देखिए बेसिक है सारी चीज़े उसमें नहीं मिलेंगी पर हां समझने के लिए आपको काफी चीज़े मिल जाएंगी अब अगर आपको ये दोनों चीज़े आती हो तो आप कॉंडली में ये जान सकते हो कि कौन सा ग्रह कहां बैटा है और वो क्यों मरनकारकस्ता में पोच रहे हैं सूर्य देव बार्वे गर में चंद्रमा आटवे गर में मंगल देव सातवे गर में बुद्ध देव चोते और सातवे गर में गुरु देव तीसरे गर में शुक्र देव छटे गर में शनी देव पहले गर में राहु माराज नवे गर में और केतु मरण कारकस्तान में पोच जाते है अब कुछ open discussion करते हैं जिससे आप ये याद रख सके कि सूर्य और चंद्रमा क्यूं 12 और 8 गर में मरण कारकस्तान में पोच रहे है बाकी ग्रहों पे हम next वीडियो में बात करने वाले है बात करू सूर्य देव की तो वो पेले गर में उचके होते है वो उनका power house है लगन के कारक है सूर्य देव और उमीद करता हूँ कि अब हम जानते है कि किसी भी गर से बारवा गर जो है वो उनका negation house है जिसे हम कहते है house of losses पेला गर start है तो बारवा गर end है अब सूर्य देव बा नाम की कोई शब्द पता ही नहीं वो अनंतकाल के लिए है तो बारवे गर में अब क्या condition आ गई जो पता नहीं जो देखना नहीं वो देखना पड़ रहा है उसके लवदी कि sun is always awake वो सोते नहीं है उनके opposite कौन से planet है Saturn जो की अंदकार को रिप्रेजंट करते है नींद को रि प्लानिट on its own orbit शनी देव अपने ही ओर्बिट में इतने स्लो चलते है कि पता ही नहीं चलता कि वो चल भी रहे या नहीं और sun की बात करें तो देखे 24-7 रोशनी दे रहे है सृष्टी को तो वो एक बहुत ही highly active प्लानिट है बहुत ही awake रूप में आपको नजर आते है अब ये conflict जो है ये बारवेगर में सूर्यदेव को मरंकारकस्तान में पोचा रहा है वो ही चाट में हमने देखा शनी देव पहले गर में मरंकारकस्तान में पोच जाते है तो पहला गर क्या है highly active start of everything वो power house है वो source है शनी देव highly inactive planet है वो वहाँ जाके uncomfortable हो जाते है उनकी अवस्त कुछ ऐसी होती है कि उन्हें समझ नहीं आ रहा कि पूरी कुंडली को control या operate कैसे करूं वो गर उनके nature के एकदम परे है तो मैंने आपसे कहा था कुछ ग्रह है जिनका MKS का बहुत जादा असर आपको देखने मिलेगा परन्तु बाकी ग्रहों में बहुत जादा असर नहीं द जरूर कर रहे हैं मगर वो फिर भी पूरी तरीके से destroyed नहीं हो जाते हैं हो सकता है व्यक्ति का नींद कम हो जाए उसका bedroom life थोड़ा सा कम हो जाए या ना हो पर यहां most of the time sun की खुद की significance बहुत जल्दी spoil नहीं होती है और देखिए open discussion कर रहे है तो देखिए purest energy हम किसे मानते है sun को मानते है और कुंडली में बारवागर bedroom का या personal partner time का हम मानते है और हम यह भी मानते है कि यह दोनों ही opposite चीज़े है 12th house में कोई मर्यादा नहीं होती और सूर्य देव तो खुद ह सूर्य भगवान भगवान श्री राम है हमने जाना था 10 अफता रूप में सूर्य भगवान भगवान श्री राम है और देखिए house significator के वीडियो में हमने बात की थी बारवे घर का signification किन के पास है शनी देव के पास है और वो सभी signification सूर्य देव को बंदिश में डालते है हमने डिसकस किया था बारवागर hospitalization है और सूर्य भगवान आपकी health है लगन के कारक है तो एक जीवन देने वाला घर hospitalization के घर में जाके कैसा फिल करेगा बारवागर जेल को कहा गया है सूर्य भगवान को राजा का दर्जा मिला है राजा है वो एक राजा के लिए जेल क्या सही स्थान है बारवागर foreign land है अब अपना जन्म भूमी अपना कुल अपना धरम त्याग के सूर्य देव कभी भी खुश नहीं होंगे सूर्य से आप खुद का नीजी धरम देखते है तो ऐसे आप जब विचार करेंगे तो आपको और भी चीजे नजर आएंगी कि कैसे दो के रहेगा तो सूर्य भगवान बारवेगर में विराजमन होंगे ही कितनों के कुंगली में पर क्या सूर्य भगवान उस थान में पसंद करते है उसका जवाब है नहीं सूर्य भगवान पहले गर को पसंद करते है जब वो संराइस का समय होता है वो फॉस्ट हाउस है तो आ अब आपको यह बात पकड़नी है कि क्यों ऐसा हो रहा है? सबसे पहले एर्थाउस के जितने सिग्निफिकेशन है सब ले आओ एर्थाउस क्या है? देखिए एर्थाउस में जितने भी प्लानेट रूल करते है पहले तो वो समझिये सबसे नमबर वन प्लानेट एर्थाउस में जो रूल करता है वो है केतू केतू is occult, केतू is roots, केतू से cuts और surgeries देखी जाती है separations देखे जाते है, blockage देखे जाते है, shrinkingness देखी जाती है और एर्थाउस को कुवा बोला गया है, गहरा, blank, clueless, कुछ नहीं नजर आरा अंदर अब ऐसा ही कुछ, शनी देव की significations भी है तो नमबर टू प्लानेट कोन है, शनी देव, एर्थाउस में सबसे ज़्यादा उनका प्रभाव होगा शनी देव किस चीज के कारक है, डीले, या कह सकते है, stationary एक ही चीज को या एक ही subject को continue पढ़ते रहना या उस topic पे research करना, ये एर्थाउस और शनी देव रिप्रेजेंट करते है आप चंद्रमा पे नजर मारिए, क्या चंद्रमा को stationary रहना पसंद है ना चंद्रमा रुक सकते है, ना चंद्रमा को डीले पसंद है और obviously चंद्रमा को ना ही दुखदर्द पसंद है ऐसा कुछ पसंद नहीं जो शनी देव और एर्थाउस रिप्रेजेंट कर रहे है अब नंबर थ्री प्लानिट जो एर्थाउस में अपना प्रबाव छोड़ जाते है वो है मंगल देव मार्स एक रफ एंड टफ एनरजी है चंद्रमा एक सॉफ प्लानिट है, मा की ममता है वो उनको रफ एंड टफ जो नेचर है वो नहीं बहा था और लास्ट में देखिए सबसे ज़्यादा सिगनिफिकेशन कोन दिखाता है इर्थाउस में इन तीनों ग्रह के बाद भी एक ग्रह है जिनका सिगनिफिकेशन आपको मिलता है वो है राहु माराज राहु माराज क्या सिगनिफाई करते हैं? सीक्रेट चीज है डिटेक्टिव गिरी और सडन चीज़े शडन डिजिस हो जाए सडन लौसी सो जाए सडन कोई पेन चालो हो जाए तो ये सभी एर्थाउस और राहु माराज के डॉमेन की चीज़े है अब चंद्रमा की बात करें तो ना तो वो सिक्रेटिव रहना जानते है ना तो वो डिटेक्टिव बनना जानते है और मैंने काफी बार कहा है चंद्रमा मा की ममता है कोई भी माम किसी को भी अपने नहीं किसी दूसये की भी उलाद को यह देखना पसंद नहीं रहे हैं कोई पीडित है उसे अपना उलाद याद आ जाता है किसी भी बच्के को पीडित देखेंगे कि नहीं यह नहीं होना चाहिए अब Airthouse में तो बहुत कुछ देखना पड़ता है और आप एक विचार कीजिए देखिए Airthouse में जितने भी प्लानेट के सिग्निफिकेशन आ रहे है वो सभी मैलिफिक है Ketu No.1, Shani Dev No.2, Mars No.3, Rahu No.4 सब मैलिफिक्स Ketu चंदरमा को ग्रहन लगा देता है तो Airthouse के चंदरमा पे क्या असर आ रहा है उनके Emotions पे उनके सोच पे परदा डाल दिया गया है Shani Dev का प्रेशर है Airthouse में चंदरमा से वो प्रेशर नहीं जेला जाता Mars की Rough Energy, Rahu की Suddenness ये सब चंदरमा से देखा नहीं जाता वो खतम हो जाते अगर उन्हें मदद ना मिली तो इस वीडियो को यही समाप्त करते है और एक और सवाल अकसर लोग करते हैं कि MKS काम करता है कि नहीं क्योंकि बहुत से लोग पकड़ी नहीं पाते MKS का effect आ क्या रहा है कुंडली में तो इसका आंसर भी QNA के हिसाब से आप ले सकते हैं कि मेरे हिसाब से MKS बिलकुल काम करता है पर यहां MKS ग्रह से जादा important होता है कि उन्होंने किन के साथ योग बनाया है क्या पता कोई बचाव करने वाला ग्रह मिल जाए आपको तो यह एक point पे आप जरूर नजर रखिएगा हागे की वीडियो में बाकी ग्रहों को कवर करेंगे ताकि इस टॉपिक को और बेतर तरीके से हम समझ पाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलिएगा सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने नमोइस्टो चैनल को ताकि आने वाले वीडियो आप तक सही समय से पोच सकें अलवीदा लेता हूँ जे श्री कृष्णा हर हर महादेव